दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने प्यारे यूट्यूब चैनल में। और आज आप लोग देखने जा रहे हैं कि किस तरीके से हमें तैयारी करनी है। अगर आपका एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ है ssc stenographer का और आप चाहते हैं कि आगे मेरा एग्ज़ाम अच्छा हो, अच्छे मार्क्स हमारे आएँ, ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इन सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे। और हम इस पर भी डिस्कस करेंगे कि क्या इस बार आपको मैथ्स भी पढ़ना चाहिए ssc steno में या नहीं पढ़ना चाहिए। इन सारी चीज़ों के बारे में आज पूरी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे पूरी वीडियो में कि अगर हमें सब्जेक्ट वाइज पढ़ना है तो किस तरह से पढ़ना स्टार्ट करना है, अगर हमें जीएस पढ़ना है तो हमें किस तरह से पढ़ना स्टार्ट करना चाहिए, इंग्लिश पढ़ना है तो कहीं ना कहीं किस तरह से पढ़ना स्टार्ट करना चाहिए। कहीं ना कहीं आपकी गलती रही होगी, कहीं ना कहीं आपसे कुछ ना कुछ भूल हुई होगी, छोटी मोटी गलतियाँ हुई होंगी, वो छोटी मोटी गलतियाँ आपकी प्रैक्टिस की कमी ही कही जा सकती हैं, ठीक है। तो बस आपको उन गलतियों से सीखना है और दोबारा अपना एग्जाम देना है, क्योंकि अगर आप किसी कारणवश आपके मार्क्स अच्छे नहीं आते हैं तो इसका मतलब यही है कि आपको टेंशन नहीं लेना। देखिए टेंशन ले बहुत लोग टेंशन ले लेते हैं, टेंशन लेने से अगर एग्जाम में मार्क्स अच्छे आ जाते हैं तो चलिए चलिए बैठते हैं और आराम से टेंशन लेते हैं, हो सकता है अगली बार अच्छे मार्क्स आ जाए, तो ऐसे तो होने वाले नहीं है। हमें क्या करनी पड़ेगी, अपनी स्ट्रेटजी अपने हिसाब से बनानी पड़ेगी कि हम कितने घंटे पढ़ सकते हैं, हम कौन कौन से सब्जेक्ट पे आ, मेरा कमज़ोर है और कौन कौन सा मेरा वीक पॉइंट है जिस पर हमें फोकस करना चाहिए। अगर इस तरीके से आप फोकस करते हैं तो डेफिनेटली आपके एग्जाम जो है वो आने वाले टाइम में अच्छे होने वाले हैं। अगर हम बात करें, सबसे पहले अगर हम बात करें जीएस की, तो जीएस के लिए हमने इससे पहले भी बताया है आप लोगों को कि आपको क्या करना है। घटना चक्र पब्लिकेशन की या किरण की बुक आती है, उसको एकदम प्रीवियस ईयर रट डालिए, ठीक है। वहां से ये नहीं मैं कह रहा हूं कि पचास में से पचास आपके जीएस सही हो जाएंगे, लेकिन आपके अच्छे मार्क्स आ सकते हैं अगर आप घटना चक्र या किरण पब्लिकेशन की जो प्रीवियस ईयर की एसएससी की बुक आती है, एक आती है प्रीवियस ईयर एसएससी की बुक, उसमें जितने भी एसएससी के सीजीएल, सीएचएसएल, एमटीएस, सीपीओ, इन सभी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस दिए होते हैं, वो आपको तैयार करना है। उसको एक बार नहीं पढ़ना है। देखिए कोई चीज़ एक बार में नहीं आएगी, आपको क्या करना है कि उसे बार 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 पढ़ना है। जब आप उसकी पाँच छः रीडिंग लगा लीजिए पूरे घटना चक्र की या किरण की, समझ जाइए कि आपको लगभग क्वेश्चंस आपके तैयार हो गए हैं, ठीक है। साथ ही साथ लूसेंट की बुक जो है वो उसे भी आप रखिए। जैसे आपको जीएस में कोई भी टॉपिक पढ़ना है तो पहले उसे आप लूसेंट से पढ़ लीजिए, लूसेंट से पढ़ने के बाद फिर आप घटना चक्र से उसे पढ़ना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। यानी कि लूसेंट से हमारा ये हो जाएगा कि कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, ये लूसेंट से क्लियर हो जाएगा। और घटना चक्र या किरण पब्लिकेशन की बुक जब आप पढ़ेंगे तो वहां से ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि कौन कौन से इसमें से क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है, ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अगर आप कहीं पर ऑफलाइन कोचिंग कर रहे हैं जीएस की और वो अच्छा है, अच्छा होने का मतलब क्या है? अच्छा होने का मतलब ये है कि आपको समझ में आ रहा है ये ज़रूरी नहीं है, आपके एग्जाम में आ रहा है साथ ही साथ ये ज़रूरी है, ठीक है। कहीं भी आप इंग्लिश की कोचिंग कीजिए, आप रीजनिंग की कोचिंग कीजिए, आप जीएस की कोचिंग कीजिए, ठीक है, तो आप ये ज़रूर देखें कि आने वाला जो एग्जाम है उसमें मेरे क्वेश्चन जो है वो आ रहे हैं टीचर्स के द्वारा पढ़ाए हुए या नहीं आ रहे हैं। अगर क्वेश्चन आ रहे हैं और उसके बाद समझ में आ रहा है तब आप सही ट्रैक पे जा रहे हैं, लेकिन सिर्फ समझ में आ रहा है और क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं तो आपका ट्रैक सही नहीं है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले अच्छे टीचर्स का सिलेक्शन भी करना होगा और उनसे पढ़ना स्टार्ट करना होगा, ठीक है, जिसके लिए यूट्यूब पे बहुत ढेर सारे चैनल्स हैं, आप देख सकते हैं, उनके लिए जीएस भी पढ़ सकते हैं। एक सीरीज़ बनाई गई होगी प्लेलिस्ट में ढेर सारे लोगों की, उसे आप देखिए, समझ में आ रहा है उसे आप प्रीवियस ईयर की बुक से मिलाइए, हाँ आपके क्वेश्चंस उस टॉपिक से सारे आ जा रहे हैं, फिर आप नोट्स बनाना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। ये रही जीएस की बात, ये रही किसकी बात, जीएस की बात। अब हम इंग्लिश की बात पे आते हैं। तो इंग्लिश के लिए मैंने कई बार आप लोगों को वीडियो में भी बताया है कि इंग्लिश के लिए सबसे पहली बात क्या होनी चाहिए, आपके पास एक बुक होनी चाहिए, प्लिंथ टू पैरामाउंट बुक होनी चाहिए, ठीक है। आपके पास एमबी पब्लिकेशन की बुक होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? क्योंकि एसएससी के प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर हैं वो एमबी पब्लिकेशन की बुक में दिए गए हैं, तो आपके पास एमबी पब्लिकेशन की बुक होनी चाहिए जिसमें आपको सीपीओ एसएससी के प्रीवियस ईयर के जितने भी सेट दिए, सेट वाइज दिया गया उसमें दिए गए हैं, उसे आप अच्छे से पढ़िए। अच्छे से पढ़ने का मतलब मैंने अपने चैनल पे कई वीडियो अपलोड की है, लगभग एसएससी के दो हज़ार उन्नीस के वीडियो एमबी पब्लिकेशन की बुक से कवर हो चुकी है, दो हज़ार अठारह की वीडियो पूरी सॉल्व कराई जा चुकी है। जिन लोगों ने नहीं देखा है वो जाकर के वहां देख लें। अगर समझ में आता है तो आप वहां से पढ़िए, अगर नहीं समझ में आता है तो आप दूसरे चैनल से पढ़ लीजिए, ठीक है। बस आपको क्या करना है, मैं ये बात हमेशा कहता रहता हूं कि आपको समझ में आना चाहिए और साथ ही साथ टीचर का पढ़ाया हुआ एग्जाम में आना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें हो रही हैं फिर आप वहां पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, वो आपके लिए एकदम परफेक्ट प्लेस है पढ़ने के लिए, ठीक है। तो इंग्लिश के लिए ये दो बुक तो ज़रूर होनी चाहिए, एक प्लिंथ टू पैरामाउंट होनी चाहिए और एक जो बुक होनी चाहिए वो आपकी होनी चाहिए एमबी पब्लिकेशन की बुक। हमने चैप्टर वाइज भी पढ़ाया है और अब जल्दी ही लगभग जनवरी लास्ट तक मैं स्टार्ट करूंगा चैप्टर वाइज भी पढ़ाना। और एमबी की बुक भी कई रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर एमबी की बुक को कंटिन्यू कीजिए, दो हज़ार सत्रह भी सॉल्व कराइए, दो हज़ार सोलह और पंद्रह भी सॉल्व कराइए, तो होगा, लेकिन वो जनवरी के लास्ट तक हो पाएगा, ठीक है। रही बात रीजनिंग की, तो रीजनिंग के लिए मैं बताऊं आप लोगों को, रीजनिंग जिस टाइप की आ रही है, रीजनिंग जिस टाइप की आ रही है उसके लिए आपको आ, कई यूट्यूब चैनल पे तो मिल जाएगी रीजनिंग, या आप ऑफलाइन कर रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हैं, because reasoning जो है वो इस बार सब खेला पलट दे रहा है ना, खेल पूरा क्या कर रहा है, उसको पलट दे रहा है पूरा। रीजनिंग में मार्क्स कम आ जा रहे हैं लोगों के। भाई साहब पहले इंग्लिश में मार्क्स कम आते थे, पहले जीएस में मार्क्स कम आते थे, आज दिन ये आ गया है कि इंग्लिश में मार्क्स कम आ जा रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा कैलकुलेटिव रीजनिंग आ जा रही है, थोड़ा सा कुछ क्वेश्चंस जो है वो अभी तक जैसे पूछे जाते थे वैसे क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं। तो इसके लिए एक पीयूष वर्षाने सर हैं और आ, आ, मतलब उनकी वीडियो जो है वो आप पेड कोर्स उनका चलता है तो आप खरीद सकते हैं, बहुत ही अच्छा, बहुत ही लाजवाब पढ़ाते हैं, ठीक है। तो आप वहां से आप यूट्यूब पे सर्च कर लीजिएगा पीयूष सर रीजनिंग के नाम से। मैं तो मैं पढ़ा हुआ हूं, मैं बता रहा हूं आप लोगों को कि बहुत ही अच्छे टीचर हैं रीजनिंग के लिए। आप अगर रीजनिंग वहां से कर लेते हैं, लगभग चीजें आपकी तैयार हो जाएंगी, लगभग चीजें आप लोगों की तैयार हो जाएंगी रीजनिंग में, ठीक है। जो लेंदी क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं, जो नए क्वेश्चंस रीजनिंग में देखने को मिल रहे हैं, उसमें आपको दिक्कत नहीं होने वाली है अगर आप उस तरह उनसे पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो, ठीक है। बाकी आप और भी देख सकते हैं, बट मेरा ये विचार है कि वो अच्छा पढ़ा रहे हैं, क्योंकि मैं पढ़ा हुआ हूं तो मैं जान रहा हूं कि हाँ बेस्ट टीचर है रीजनिंग के लिए, ठीक है। बाकी मैंने इंग्लिश के लिए बता दिया है, इंग्लिश की वीडियोस भी जो है वो आपकी चैनल पे अपलोड हैं, चैप्टर वाइज भी अपलोड हैं, और एमबी पब्लिकेशन की बुक की वीडियो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही शानदार तरीके से पढ़ाई गई है। आप वहां से पढ़ सकते हैं, उसका नोट्स बना सकते हैं, because एक एक चीज़ें वहां पे क्लियर करके मैंने बताया है। अगर कोई बेसिक से पढ़ना चाहे और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व करना चाहे तो भी वहां से वो सॉल्व कर सकता है। तो बस आपको फिर से तैयारी स्टार्ट करने की ज़रूरत है, फिर से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टेंशन लेने से एग्जाम नहीं निकल जाएगा, एग्जाम निकलेगा सही तरीके से तैयारी करने से। और मैंने जितने वीडियोस अपलोड किए हैं, आप लोग इस बार तो इंग्लिश का पेपर इजी आया था, आप दो हज़ार अठारह का पेपर जाकर के सॉल्व करेंगे, दो हज़ार सत्रह का सॉल्व करेंगे। अगर आपने कुछ वीडियोज मेरी देख ली हैं तो आप सॉल्व करने लगेंगे, ठीक है। ऐसा बहुत लोगों का कमेंट भी आया है कि मेरे मार्क्स जो हैं वो अच्छे आए हैं, ठीक है, वीडियोज़ की मदद से। तो बस आप इसी तरीके से पढ़ते रहिए, ठीक है। और कोई भी अगर आपको समस्या है किसी भी चीज़ में तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल है और इंस्टाग्राम की लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है वहां आप पूछ सकते हैं। सारी चीज़ों, सारे जितने भी आप लोगों के क्वेश्चंस होंगे उसकी रिप्लाई हम जरूर करेंगे, उसका जवाब हम जरूर देंगे। बात रही क्लासेज जो है वो स्टार्ट होने की, तो आपकी जो क्लासेज हैं वो जनवरी लास्ट से स्टार्ट होंगी, ठीक है। और जैसे स्टार्ट होगी एक वीडियो मैं बना दूंगा उसके लिए कि कब से क्लासेज स्टार्ट हो रही हैं। तो नेक्स्ट जो एसएससी का एग्जाम होने वाला है उसके लिए इंग्लिश की क्लास जो है वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो आप वहां से आप लोग पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए आप और जगह से भी देख सकते हैं। ऑफलाइन क्लास कर रहे हैं तो तो और अच्छा ऑफलाइन क्यों होता है, क्योंकि ऑनलाइन के साथ साथ अगर ऑफलाइन में भी आप जा रहे हैं तो ऑफलाइन में आपको टेस्ट वगैरह देने का मौका मिल जाता है। वैसे मैं टेस्ट भी अब बनाना, कंडक्ट कराना स्टार्ट कर दूंगा वहां पर, ठीक है।
बस आप अच्छे तरीके से पढ़ना स्टार्ट कीजिए, क्योंकि आगे वाला एग्ज़ाम जो है, आने वाला एग्ज़ाम जो है वो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। और लोग क्या करते हैं, एग्ज़ाम के दो दिन, एग्ज़ाम का जब एडमिट कार्ड आ जाता है या एग्ज़ाम के जब दो महीने बाकी होते हैं, ठीक है, तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अब भाई एग्जाम के दो महीने पढ़ना स्टार्ट के पहले पढ़ना स्टार्ट करोगे तो उन लोगों का क्या, जो वो लोग कितने दिन से पढ़ाई कर रहे हैं, डेफिनेटली उन लोगों का नंबर ज़्यादा आने वाला है। तो बस आप ये कीजिए कि अभी एग्जाम खत्म हुआ है, आपके मार्क्स सही नहीं आए हैं, कोई बात नहीं, पहले सबके मार्क्स सही नहीं आते हैं, धीरे धीरे मार्क्स इंक्रीज होते हैं, ठीक है। आप पिछले साल से अच्छे अच्छा मार्क्स लाए हैं या नहीं लाए हैं, इस पर फोकस कीजिए, और किन चीज़ों में कमी रह गई इसे एक कॉपी में कॉपी पेन लेकर के लिख लीजिए, क्योंकि लिखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। लगता है कि हमें हाँ कैसे लिखें, किस तरीके से, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, लेकिन बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है लाइफ में, ठीक है, आपके लिखने का, ठीक है। तो आप लिखिए ज़रूर कि क्या क्या चीज़ें आपकी कमी रह गई हैं, उन्हें सुधार कीजिए, और आगे इसी तरीके से आप थोड़ा सा और मेहनत करके पढ़ाई करना स्टार्ट कीजिए। अगर आपके कोई क्वेश्चन हैं पढ़ाई के संबंध में और आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.